ऑनलाइन पैसे कमाने के लिए गूगल के दो बड़े प्लेटफॉर्म्स हैं, एक है यूट्यूब, दूसरा है blogger. यूट्यूब पर मैं एक कंप्लीट सीरीज बना चुका हूं जो कि आप ईशान मॉनिटर चैनल पर देख सकते हैं। और आज की इस वीडियो में मैं आपको blogger पर एक blog बनाने का कंप्लीट प्रोसेस दिखाने वाला हूं। blogger पर आप एक भी पैसा खर्च किए बिना बिल्कुल फ्री में एक प्रोफेशनल blog स्टार्ट कर सकते हैं और उससे आप पैसे कमा सकते हैं। पहले आपको एक blog सेटअप करना होगा, उसके बाद आपको 20 से 25 यूनिक आर्टिकल्स अपने blog पर पब्लिश करने होंगे। उसके बाद आपको गूगल एडसेंस के लिए अपना blog सबमिट करना होगा। गूगल एडसेंस से अप्रूवल मिलते ही आप अपने blog पर एड्स लगा सकते हैं और पैसे कमा सकते हैं। काफी डिमांड्स पर मैंने वीडियो बनाया है जिसमें आप blogger पर blog बनाने का कंप्लीट प्रोसेस देखेंगे और मुझे उम्मीद है कि इस तरह का वीडियो आपको पूरे इंटरनेट पर नहीं मिलने वाला है, इसलिए आप इस वीडियो को कंप्लीट देखिएगा। उसके बाद आप आसानी के साथ बिल्कुल फ्री में एक blog शुरू कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। एक blog स्टार्ट करने के लिए आपको आना होगा blogger.com पर। इसके बाद क्रिएट your blog पर क्लिक करेंगे, अपनी जीमेल आईडी चूज करेंगे जिससे आप ये blog क्रिएट करना चाहते हैं। तो यहाँ पर मैं ये जीमेल आईडी चूज कर लेता हूँ। इसके बाद पासवर्ड डालेंगे अपनी जीमेल आईडी का। सबसे पहले आपको अपने blog का टाइटल डालना होगा। जो भी आपको अपने blog का नाम रखना है वो आप यहाँ पर डालेंगे। जैसे कि फॉर एग्जाम्पल मैं यहाँ पर डाल देता हूँ ईशान guru. तो आप यहाँ पर कोई भी टाइटल अपने blog को दे सकते हैं। इसके बाद नेक्स्ट। इसके बाद आपको अपने blog का एड्रेस डालना होगा। जो भी आप चाहते हैं कि आपके blog का एड्रेस रहे वो आप यहाँ पर डाल देंगे। जैसे कि मैंने डाल दिया है ईशान guru, लेकिन ये बोल रहा है कि ये blog एड्रेस अवेलेबल नहीं है, यानी ये पहले ही किसी ने लिया हुआ है। जैसे कि ये एड्रेस अवेलेबल है guru ईशान, तो मेरे blog का एड्रेस हो जाएगा guruishan.blogspot.com। अगर आप चाहें तो कस्टम डोमेन भी यूज कर सकते हैं, जैसे कि guruishan.com, लेकिन उसके लिए आपको एक डोमेन लेना होगा और उसको अपने blogger से कनेक्ट करना होगा, जिस पर मैं अलग से एक वीडियो बनाऊंगा। इसके बाद आपको डिस्प्ले नेम डालना होगा कि आप अपने रीडर के लिए क्या नेम शो करना चाहते हैं। मतलब कि जब भी रीडर आपके किसी आर्टिकल को रीड करेगा तो वहां पर क्या नेम शो होना चाहिए, वो नेम आप यहां पर डाल देंगे। इसके बाद फिनिश, आपका blog क्रिएट हो जाएगा। जैसे कि आप यहां देख सकते हैं। लेफ्ट साइड में एक मेन्यू दिया गया है, इसमें सबसे नीचे एक ऑप्शन है व्यू blog. आप इस पर क्लिक करेंगे तो आप अपने blog पर पहुंच जाएंगे। जैसे कि देखिए हमने blog क्रिएट कर दिया है और इसका एड्रेस है guruishan.blogspot.com। आप एक ही मेल आईडी से जितने चाहे ब्लॉग्स बना सकते हैं। जैसे कि यहाँ पर देखिए ये एक blog हमने बनाया हुआ है ईशान guru, तो यहाँ न्यू blog पर क्लिक करके आप और भी ब्लॉग्स बना सकते हैं अलग अलग कैटेगरीज पर। मेन्यू में सबसे पहला ऑप्शन है पोस्ट। पोस्ट पर क्लिक करके आप देख सकते हैं कि आपने कितनी पोस्ट लिखी हुई है और यहीं से आप एक न्यू पोस्ट भी अपने blog पर लिख सकते हैं।
दूसरा है स्टेट्स। यहाँ से आप देख सकते हैं कि आपके blog पर कितने व्यूज़ आए हैं और कितने यूज़र्स आए हैं। साथ ही यहाँ पर है कमेंट्स, इस पर क्लिक करके आप देख सकते हैं कि आपके blog पर कितने कमेंट्स आए हैं और यहीं से आप उन कमेंट्स का रिप्लाई कर सकते हैं। इसके बाद है अर्निंग्स। अर्निंग्स में आप यहाँ गूगल एडसेंस को अपने blog से कनेक्ट कर सकते हैं। इसके बाद आपके blog पर एड शो होने लगेंगे, जिससे आपकी अर्निंग्स होगी। आपकी जितनी भी blog से अर्निंग्स होगी वो सब आपको गूगल एडसेंस अकाउंट में मिलेगी। इसके बाद है पेजेस। यहाँ से आप अपने blog पर पेजेस बना सकते हैं, जैसे कि privacy policy, contact us, term and conditions, इस तरह के जितने भी पेजेस आपको क्रिएट करने हैं वो आप पेजेस से कर सकते हैं। इसके बाद है लेआउट। लेआउट में आप अपने blog को डिजाइन कर सकते हैं कि आपको राइट साइड में क्या रखना है, आपको हेडर में क्या रखना है, आपको फूटर में क्या रखना है। एक तरह से विजेट यहाँ पर आप चूज कर सकते हैं कि आपको कहाँ पर क्या रखना है। इसके बाद है थीम। थीम सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है। यहाँ से आप अपने blog का एक थीम चूज करते हैं कि आप अपने blog को क्या डिज़ाइन देना चाहते हैं। और इसके बाद है सेटिंग्स। सेटिंग्स में जाके आप टाइटल, डिस्क्रिप्शन, इस तरह की चीज़ें यहाँ पर चेंज कर सकते हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले हम चेंज करेंगे थीम, जिसके लिए थीम पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर ढेर सारे थीम्स दिए गए हैं, आप इनमें से कोई भी एक थीम चूज कर सकते हैं। जैसे कि मुझे ये थीम चूज करना है तो मैं इस पर क्लिक करूंगा, अप्लाई पर क्लिक करेंगे, ये थीम अप्लाई हो गया है। इसके बाद अपने blog को रिफ्रेश करेंगे तो जो भी थीम आपने अप्लाई किया है वही यहाँ पर शो हो जाएगा। लेकिन blogger के अपने जो थीम्स हैं वो उतने अच्छे नहीं हैं। जैसे कि आप यहाँ देख सकते हैं blogger के थीम्स को ज़्यादा लोग यूज़ नहीं करते हैं, बल्कि अलग से थीम को डाउनलोड करके उसको blogger में यूज़ किया जाता है। तो इसके लिए हम एक वेबसाइट पर जाएंगे, उसका लिंक मैंने आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। ये है वो वेबसाइट। आप यहाँ फ्री blogger टेम्पलेट्स पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने ढेर सारे फ्री blogger टेम्पलेट्स आ जाएंगे। आप यहाँ इनका प्रीव्यू देख सकते हैं और जो भी आपको टेम्पलेट पसंद आता है उसको आप डाउनलोड करके blogger में अपलोड करेंगे तो वो अप्लाई हो जाएगा। जैसे कि मान लीजिए मुझे ये टेम्पलेट चाहिए तो इस पर क्लिक करेंगे। इसमें यहाँ पर लाइव प्रीव्यू और डाउनलोड का ऑप्शन दिया गया है। अगर आप चाहें तो लाइव प्रीव्यू पर क्लिक करके इसका लाइव प्रीव्यू देख सकते हैं कि आपका blog देखने में कैसा लगेगा इस टेम्पलेट को अप्लाई करने के बाद। तो आप देख सकते हैं काफ़ी प्रोफेशनल और काफ़ी खूबसूरत ये टेम्पलेट लग रहा है। तो हम यहाँ डाउनलोड बटन पर क्लिक करेंगे और इस टेम्पलेट को डाउनलोड कर लेंगे, जैसे कि आप देख सकते हैं। इसके बाद हम जाएंगे इस फोल्डर में जहां पर इसको डाउनलोड किया है। इसके बाद इसको हम अनजिप करेंगे, राइट क्लिक करेंगे और किसी जिप सॉफ्टवेयर की हेल्प से इसको हम अनजिप कर लेंगे। अनजिप हो गया है, इसको हम ओपन करेंगे तो इसमें ढेर सारी फाइल्स है, लेकिन काम की फाइल सिर्फ XML document है जो कि आप यहाँ देख सकते हैं। तो जो भी आप टेम्पलेट डाउनलोड करेंगे और उसके बाद उसको आप अनजिप करेंगे तो उसमें आपको इस तरह की काफ़ी सारी फाइल्स मिल जाएंगी, लेकिन उसमें जो आपको अपलोड करनी है वो XML document है, जो कि आप यहाँ देख सकते हैं। अब ये तो बात हुई कि आप किसी दूसरी वेबसाइट से blogger का टेम्पलेट कैसे डाउनलोड करेंगे। अब बात आती है कि उसको आप अपने blogger में अपलोड कैसे करेंगे। किसी टेम्पलेट को blogger में अपलोड करने के लिए आप थीम पर क्लिक करेंगे। इसके बाद आप यहाँ क्लिक करेंगे, इसमें आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा रिस्टोर, आप इस पर क्लिक करेंगे। इसमें आप अपलोड पर क्लिक करेंगे। इसके बाद जहां पर भी वो फाइल रखी हुई है आप उसको सिलेक्ट करेंगे। जैसे कि हमारे केस में यहाँ पर ये है ultralight free version XML document, इसको हम ओपन करेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं थीम रिस्टोर हो रहा है और देखिए थीम रिस्टोर हो चुका है। इसके बाद हम अपने blog पर जाएंगे, रिफ्रेश बटन को प्रेस करेंगे तो आप देख सकते हैं कि ये थीम, ये टेम्पलेट हमारे blog पर अप्लाई हो चुका है और देखने में ये काफी प्रोफेशनल लग रहा है। अब हमें कस्टमाइज करना होगा, तो कस्टमाइज करने के लिए थीम में आएंगे और यहाँ कस्टमाइज पर क्लिक करेंगे। यहाँ से आप इसमें एक बैकग्राउंड इमेज दे सकते हैं, इसमें आप अलाइनमेंट सेट कर सकते हैं और साथ ही आप स्क्रॉल विद पेज इसको इनेबल डिसेबल कर सकते हैं। नीचे आएंगे, एडवांस सेटिंग्स दी गई है जिसमें आप इसका कलर चेंज कर सकते हैं। इसके बाद है गैजेट्स, इसमें अबाउट मी है, इसको आप ऑन ऑफ कर सकते हैं। जैसे कि ये blog है तो यहाँ पर आप देख सकते हैं राइट साइड में अबाउट मी का एक ऑप्शन है जिसमें blogger के बारे में लिखा हुआ होता है। तो अगर आप चाहें तो इसको ऑफ भी कर सकते हैं, जो कि आप यहाँ से करेंगे। इसके बाद आप यहाँ से सेव करेंगे, सेव बटन पर क्लिक करेंगे तो जितने भी चेंजेस आपने किए हैं वो सब अप्लाई हो जाएंगे। जैसे कि यहीं से आप इसमें एक बैकग्राउंड इमेज भी दे सकते हैं, लेकिन हमें कोई बैकग्राउंड इमेज नहीं देना है तो हम वापस आ जाएंगे। इसके बाद सबसे पहले हम पेजेस बनाएंगे, तो यहाँ पेजेस पर क्लिक करेंगे। इसके बाद न्यू पेज पर क्लिक करेंगे तो देखिए यहाँ पर सबसे पहले आपको टाइटल डालना होगा, जैसे कि इसमें मैं डाल देता हूँ कॉन्टैक्ट अस। इसके बाद आप इस पेज में जो चाहे लिख सकते हैं अपने हिसाब से। इसमें आप कोई इमेज भी ऐड कर सकते हैं, आप कोई वीडियो भी ऐड कर सकते हैं, आप बोल्ड इटैलिक अंडरलाइन कर सकते हैं, आप टेक्स्ट का साइज छोटा बड़ा कर सकते हैं जो कि आप यहां से करेंगे। और अगर आप चाहें तो अलाइन भी कर सकते हैं लेफ्ट राइट या सेंटर, आप बुलेट्स भी डाल सकते हैं। तो ये सारे ऑप्शंस आपको इस एडिटर में दिए गए हैं। इसके बाद जस्ट आपको पब्लिश पर क्लिक करना है, कंफर्म, आपका ये पेज पब्लिश हो जाएगा। इसके बाद जब आप पेजेस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको ये पेज देखने को मिलेगा। अगर आप चाहें तो यहीं से इसको डिलीट भी कर सकते हैं। इसके बाद हम एक और न्यू पेज बनाएंगे, न्यू पेज, और इसमें यहाँ पर मैं डाल देता हूँ अबाउट अस। इसमें आप अपने बारे में जो चाहे लिख सकते हैं। यहाँ पर पूरा एडिटर दिया गया है जैसे कि मैंने आपको अभी बताया। इसके बाद पब्लिश पर क्लिक करेंगे, कंफर्म, तो आपका ये पेज भी पब्लिश हो जाएगा। इसी तरह से जितने आप चाहें पेजेस बना सकते हैं अपने blog के लिए। पेजेस में आपको term and conditions, privacy policy, about us, contact us, इस तरह के पेजेस तो बनाने ही हैं। इसके अलावा आप जो चाहे बना सकते हैं। अब हम यहाँ पर पोस्ट लिखेंगे, पोस्ट पर क्लिक करेंगे। इसके बाद न्यू पोस्ट पर क्लिक करेंगे।
पोस्ट लिखने के लिए भी यहाँ पर आपको यही एडिटर दिया गया है। आप इंग्लिश, हिंदी या किसी भी लैंग्वेज में पोस्ट लिख सकते हैं। अगर आपको इंग्लिश में लिखनी है तो आप डायरेक्ट लिख सकते हैं। अगर आपको किसी और लैंग्वेज में लिखनी है तो आप गूगल इनपुट टूल का यूज़ कर सकते हैं, जिसमें आप इजीली किसी भी लैंग्वेज में लिख सकते हैं। तो आर्टिकल लिखने का तरीका ये रहेगा कि सबसे पहले यहाँ पर आप टाइटल डालेंगे। जो भी आप आर्टिकल लिखना चाहते हैं उसका टाइटल आपको यहाँ डाल देना है। जैसे कि मैंने एक आर्टिकल लिखा हुआ है ishanguru.com blog पर कि 21 कमाल की वेबसाइट्स जिनके बारे में आपको जानना चाहिए, तो वही मैं यहाँ पर आपको पब्लिश करके दिखा देता हूँ। पहले आप यहाँ टाइटल डालेंगे, इसके बाद यहाँ पर आप अपना पूरा आर्टिकल लिखेंगे। अब जैसे कि टाइम बचाने के लिए ishanguru.com website से मैंने ये blog कॉपी करके यहाँ पर पेस्ट कर दिया है। तो इस तरह से आपको अपना blog लिखना है। अगर आपको उसमें कोई इमेज ऐड करनी है तो जहाँ पर भी आपको इमेज ऐड करनी है आप एंटर करेंगे और यहाँ आप इमेज पर क्लिक करेंगे, इंसर्ट इमेज। इसमें आपको काफ़ी सारे ऑप्शंस दिए गए हैं। आप कोई URL भी डाल सकते हैं इमेज का, या फोटोज से भी ले सकते हैं, या फिर आप डायरेक्ट अपने कंप्यूटर से अपलोड कर सकते हैं अपलोड फ्रॉम कंप्यूटर पर क्लिक करके। इसमें यहाँ चूज फाइल पर क्लिक करेंगे, जहां पर भी आपकी इमेज रखी हुई है सिलेक्ट करके ओपन करेंगे, आपकी इमेज यहाँ आ जाएगी। इसके बाद आप इमेज को सिलेक्ट करेंगे और सिलेक्ट पर क्लिक करेंगे, आपकी इमेज यहाँ आ चुकी है। आप चाहें तो यहाँ से इसको अलाइन कर सकते हैं और साथ ही यहाँ से आप इसका साइज भी चेंज कर सकते हैं, जिसमें आप small, medium, large, extra large और ओरिजिनल साइज यूज कर सकते हैं। जैसे कि मैं लार्ज यूज करूंगा। इसी तरह से एडिटर में दिए गए दूसरे ऑप्शंस का भी आप यूज कर सकते हैं। जैसे कि किसी को बोल्ड करना है तो आप सिलेक्ट करेंगे, बोल्ड कर देंगे, यहाँ से इटैलिक कर सकते हैं, अंडरलाइन भी कर सकते हैं। तो ये सब आप यहाँ से कर सकते हैं। साइज अगर आपको चेंज करना है तो फॉन्ट साइज पर क्लिक करेंगे, यहाँ से आप मीडियम, लार्ज या फिर लार्जेस्ट इसका साइज कर सकते हैं। वीडियो डालने के लिए आप यहाँ इंसर्ट वीडियो पर क्लिक करेंगे, जिससे आप इसमें अपने आर्टिकल में एक वीडियो डाल सकते हैं। इसी तरह से आप कोई लिंक डाल सकते हैं। लिंक डालने के लिए जहां पर भी आपको लिंक डालना है आप उसको सिलेक्ट करेंगे और यहाँ लिंक आइकन पर क्लिक करेंगे। आपको जो भी लिंक डालना है वो आप यहाँ पेस्ट करेंगे, इसके बाद अप्लाई। इसी तरह से अगर आपको बुलेट्स डालनी है तो आप सिलेक्ट करेंगे जहां पर आपको बुलेट डालनी है और बुलेट पर क्लिक करेंगे तो देखिए बुलेट अप्लाई हो जाएगी। आप यहाँ पर बुलेट स्टाइल भी चूज कर सकते हैं। सो इस तरीके से आप एडिटर में दिए गए ढेर सारे फीचर्स का यूज कर सकते हैं। आप टेक्स्ट का कलर भी चेंज कर सकते हैं, जिसका आपको चेंज करना है सिलेक्ट करेंगे और यहाँ आप क्लिक करेंगे तो ढेर सारे कलर्स दिए गए हैं। जो भी आपको कलर देना है सिलेक्ट करेंगे तो आप देखेंगे कि टेक्स्ट पर वो कलर अप्लाई हो चुका है। इसके बाद राइट साइड में काफी सारे ऑप्शंस दिए गए हैं। पहला है प्रीव्यू, इस पर क्लिक करके आप अपने आर्टिकल का एक प्रीव्यू देख सकते हैं पब्लिश करने से पहले। नीचे यहाँ पर है पोस्ट सेटिंग्स, जिसमें पहला है लेबल। तो जिस टॉपिक के बारे में आपका ये आर्टिकल है आप वो यहाँ पर डालेंगे। जैसे कि मैं डाल देता हूँ इंटरनेट, इसके बाद कॉमा लगाएंगे और दूसरा कोई और टॉपिक जैसे कि मैं डाल देता हूँ टेक्नोलॉजी, इसके बाद कॉमा, उसके बाद मैं डाल देता हूँ वेबसाइट्स। तो जितने भी टॉपिक्स के बारे में आपका ये आर्टिकल है आप यहाँ पर कॉमा लगा के उन सबको ऐड करेंगे। आप देख सकते हैं यहाँ पर ये तीनों लेबल्स ऐड हो गए हैं। इसके बाद है पब्लिश। पब्लिश में अगर आप ऑटोमेटिक चूज करेंगे तो जैसे ही आप पब्लिश पर क्लिक करेंगे ये पब्लिश हो जाएगा। लेकिन अगर आपको कोई डेट फिक्स करनी है कि उस डेट को ये ऑटोमेटिकली पब्लिश हो जाए तो आप सेट पर क्लिक करेंगे। जो भी डेट एंड टाइम आप यहाँ चूज करेंगे उसी डेट एंड टाइम को ये ऑटोमेटिकली आपका आर्टिकल पब्लिश हो जाएगा, लेकिन हम ऑटोमेटिक चूज करेंगे। इसके बाद है परमालिंक। परमालिंक में अगर आप ऑटोमेटिक रखेंगे तो आपका परमालिंक ये रहेगा, जैसे कि आप देख सकते हैं ये देखने में बिल्कुल भी अच्छा नहीं है, इनफैक्ट ये SEO friendly नहीं है। तो आप कस्टम परमालिंक पर क्लिक करेंगे और जो भी आपका आर्टिकल है उसी से रिलेटेड आप यहाँ पर परमालिंक डालेंगे। जैसे कि मैं डाल देता हूँ 21 बेस्ट वेबसाइट्स। इसके बाद है लोकेशन, अगर आप चाहें तो कोई लोकेशन डाल सकते हैं। इसके बाद है ऑप्शंस। ऑप्शंस में आप कमेंट्स को अलाउ कर सकते हैं। जैसे कि अगर आप चाहते हैं कि आपके इस आर्टिकल पर पब्लिक आकर के कमेंट करें तो आप अलाउ कर देंगे, लेकिन अगर आपको कमेंट्स अलाउ नहीं करने हैं तो यहीं से आप do not allow पर क्लिक कर सकते हैं। चलिए हम अलाउ रखेंगे। इसके बाद पब्लिश, इसके बाद कंफर्म, तो आपका ये आर्टिकल पब्लिश हो जाएगा, जो कि आप यहाँ देख सकते हैं पब्लिश हो गया है। इसके बाद जाएंगे blog पर, रिफ्रेश करेंगे तो यहाँ पर भी आप देख सकते हैं आपका ये आर्टिकल आ चुका है और इस पर क्लिक करके आप इसको यहाँ रीड कर सकते हैं। इसमें जो कुछ हमने लिखा है सब है, जो इमेज डाली है वो भी आ गई है और नीचे आपको शेयर के ऑप्शंस भी मिल जाएंगे। आप इसको फेसबुक, ट्विटर, व्हाट्सएप, लिंक्डइन, पिंटरेस्ट या ईमेल के थ्रू शेयर कर सकते हैं। साथ ही इसमें आपको रिलेटेड आर्टिकल्स भी मिल जाएंगे जो आप यहां पर देख पाएंगे और ओल्ड और न्यू आर्टिकल्स भी आपको यहां देखने को मिल जाएंगे। ये काफ़ी बेहतरीन टेम्पलेट है जो मैंने इसमें इंस्टॉल किया है, क्योंकि इसमें ऑलरेडी सब कुछ है जो हमें एक प्रोफेशनल blog के लिए चाहिए होता है। ऊपर आप डिस्प्ले नेम देख सकते हैं, जो कि मैंने आपको स्टार्टिंग में दिखाया था कि आपको एक डिस्प्ले नेम रखना है, तो वो नेम यहाँ पर शो होता है जब भी आप कोई आर्टिकल पब्लिश करते हैं। अब यहाँ पर देखिए ये है मेन्यू और इसमें जो चीज़ें हैं ये हमने ऐड नहीं की है, ये हमें रिमूव करनी है। इसी तरह से राइट साइड में काफ़ी सारे विजेट्स हैं जो हमें नहीं चाहिए, तो इनको हमें सेट करना है। तो इसके लिए हम जाएंगे लेआउट में, लेआउट पर क्लिक करेंगे। लेआउट में आपको अपनी वेबसाइट का पूरा लेआउट मिल जाएगा। जो ये आपका blog है इसका जो लेआउट है वो आपको यहाँ पर मिल जाएगा। तो जो चीज़ें भी आपको रखनी है नहीं रखनी है वो आप यहीं से डिसाइड करते हैं। जैसे कि ऊपर ये सोशल आइकन्स हैं, तो अगर हमें ये रखने हैं या नहीं रखने हैं इसके लिए हम लेआउट में आएंगे और यहाँ आप देख सकते हैं सोशल टॉप, इसमें आप पेंसिल आइकन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ अगर आपको नहीं रखना है तो आप इसको अनचेक कर देंगे।
इसके बाद जस्ट आप सेव करेंगे तो वो वहां से हाइड हो जाएंगे। लेकिन अगर आपको रखने हैं तो यहीं से आप इनको एडिट भी कर सकते हैं। जैसे कि यहाँ एडिट पर क्लिक करके आप फेसबुक का URL change कर सकते हैं। यहाँ पर आप जो भी URL डालेंगे आप अपने पेज का URL डाल सकते हैं। जैसे कि यहाँ पर मैं अपने पेज का URL डालकर सेव कर देता हूँ। तो अब यहाँ इस फेसबुक आइकन पर कोई भी क्लिक करेगा तो वो मेरे पेज पर पहुंच जाएगा। इसी तरह से दूसरा है ट्विटर। अगर आपको ट्विटर नहीं रखना है तो आप डायरेक्ट डिलीट भी कर सकते हैं और एडिट पर क्लिक करके यहाँ आप अपना URL डाल देंगे ट्विटर का। जैसे कि मैं यहाँ पर अपना ट्विटर प्रोफाइल URL डालकर सेव कर देता हूँ। इसके बाद है इंस्टाग्राम, इसको भी हम एडिट डिलीट कर सकते हैं। मैं एडिट करूंगा और यहाँ पर मैं इंस्टाग्राम का URL डालकर सेव कर दूंगा। इसके बाद सेव। अब जैसे कि यहाँ पर पिंटरेस्ट है, ये मुझे नहीं चाहिए तो डिलीट पर क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं पिंटरेस्ट डिलीट हो चुका है। इसके बाद सेव। इसके बाद जाकर के रिफ्रेश करेंगे तो आप देख सकते हैं पिंटरेस्ट आइकन यहाँ से डिलीट हो गया है। अभी यहाँ पर है फेसबुक, ट्विटर और इंस्टाग्राम। अभी जैसे कि कोई फेसबुक आइकन पर क्लिक करेगा तो वो डायरेक्ट मेरे फेसबुक पेज पर पहुंच जाएगा। इसी तरह से कोई ट्विटर आइकन पर क्लिक करेगा तो वो मेरे ट्विटर प्रोफाइल पर पहुंच जाएगा। इंस्टाग्राम आइकन पर क्लिक करेगा तो मेरे इंस्टाग्राम पेज पर पहुंच जाएगा। तो इस तरह से आप इन आइकन्स को लेआउट में जाकर के मॉडिफाइड कर सकते हैं, डिलीट कर सकते हैं, एडिट कर सकते हैं। इनमें आप कोई भी लिंक डाल सकते हैं। अब यहाँ पर टॉप नेविगेशन है, इसमें कुछ पेजेस ऐड हो गए हैं जैसे कि होम, अबाउट, कॉन्टैक्ट जो कि हमने बनाए हैं, तो हम इसको एडिट करेंगे, जिसके लिए हम टॉप नेविगेशन को एडिट करेंगे। अगर ये शो नहीं करने हैं तो यहाँ से जस्ट आपको टिक करना है, सेव कर देना है। इसके बाद आप यहाँ रिफ्रेश करेंगे तो आप देखेंगे कि ये यहाँ से गायब हो चुके हैं। इसके बाद यहाँ पर जो पेजेस हैं होम, अबाउट, कॉन्टैक्ट, अगर आप चाहें तो इनको एडिट कर सकते हैं। जो भी आप URL यहाँ पर डालेंगे वही आपके होम में सेट हो जाएगा। जो आप यहाँ अबाउट में डालेंगे वो आपके अबाउट में सेट हो जाएगा। जो आपको कॉन्टैक्ट में डालना है वो आप यहाँ डाल सकते हैं। चलिए मुझे ये शो नहीं करना है तो मैं इसको अनचेक करूंगा और सेव। इसके बाद देखिए यहाँ पर एक ऑप्शन है टिकर। अगर आपको ये टिकर शो करना है या नहीं करना है तो इसके लिए भी आप लेआउट में आएंगे और यहाँ न्यूज़ टिकर का एक ऑप्शन दिया गया है, इसको आप एडिट करेंगे। अगर आपको शो नहीं करना है तो जस्ट आप यहाँ इसको अनचेक कर देंगे। टिकर में क्या होता है कि जो आपकी लेटेस्ट आर्टिकल्स पोस्ट होती है वो ऑटोमेटिकली यहाँ पर चलती रहती है, जैसे कि किसी न्यूज़ वेबसाइट पर चलती है। तो अगर आपको नहीं रखना है तो आप इसको अनचेक करेंगे, सेव कर देंगे। इसके बाद रिफ्रेश करेंगे तो आप देखेंगे कि टिकर यहाँ से हाइड हो चुका है। इसके बाद है यहाँ पर ये लोगो हमें चेंज करना है। इसके लिए भी हम जाएंगे लेआउट में हेडर लोगो, इसको हम एडिट करेंगे। आप देख सकते हैं यहाँ पर विजिबिलिटी का ऑप्शन है। अगर आपको ये शो नहीं करना है तो आप अनचेक भी कर सकते हैं, लेकिन हमें शो करना है तो यहाँ पर हम blog का टाइटल डालेंगे, यहाँ पर डिस्क्रिप्शन डालेंगे। डिस्क्रिप्शन में आप कुछ भी डाल सकते हैं। इसके बाद यहाँ पर है लोगो, तो लोगो मुझे यहाँ पर चेंज करना है तो यहाँ रिमूव इमेज पर क्लिक करेंगे। इसके बाद अपने कंप्यूटर से हम यहाँ पर एक दूसरा लोगो अपलोड कर देते हैं। जैसे कि यहाँ पर मैंने इसको ऐड कर दिया है। इसके बाद सेव करेंगे। इसके बाद यहाँ रिफ्रेश करेंगे तो आपका लोगो शो हो जाएगा। जैसे कि आप देख सकते हैं हमारा लोगो यहाँ पर आ गया है। इसके बाद है ये मेन्यू, इसको हम एडिट करेंगे। इसके लिए भी लेआउट में जाएंगे। इसमें यहाँ पर आप देख सकते हैं मेन मेन्यू का ऑप्शन दिया गया है, इसको एडिट करेंगे। इसमें यहाँ पर ढेर सारे ऑप्शंस दिए गए हैं, हम इन सबको पहले डिलीट कर देते हैं। डिलीट, यहाँ मैंने इन सबको डिलीट कर दिया है। अब यहाँ पर हम मेन्यू ऐड करेंगे। सबसे पहले मैं डालूंगा होम। अब होम का URL क्या होना चाहिए वो हम अपने blog का कॉपी करेंगे और यहाँ पर पेस्ट कर देंगे। इसके बाद ऐड लिंक, देखिए यहाँ पर होम आ गया है, सेव करूंगा। इसके बाद यहाँ इसको रिफ्रेश करेंगे तो आप देख सकते हैं कि बाकी सभी मेन्यू यहाँ से गायब हो चुके हैं क्योंकि उनको मैंने डिलीट कर दिया है। तो यहाँ पर सिर्फ होम है, इस पर कोई भी क्लिक करेगा तो वो डायरेक्ट हमारे होम पेज पर आ जाएगा। अब यहाँ पर जैसे कि हमें कॉन्टैक्ट अस, अबाउट अस या जो भी पेजेस या जो भी पोस्ट ऐड करनी है वो आप यहाँ से ऐड कर सकते हैं। इसके लिए आप वहीं जाएंगे जो लिंक्स दिए गए हैं, मेन मेन्यू एडिट। दूसरा लिंक ऐड करने के लिए आप यहाँ पर डालेंगे, जैसे कि मैं डाल देता हूँ अबाउट अस। इसमें आप यहाँ पर लिंक डाल देंगे और ऐड लिंक पर क्लिक करेंगे, देखिए ऐड हो गया है। इसी तरह से यहाँ पर मैं डालूंगा कॉन्टैक्ट अस, इसको भी यहाँ पर आपको लिंक डालना होगा अपने कॉन्टैक्ट पेज का। किसी भी पेज का लिंक डालने का तरीका ये है कि आप पेजेस में जाएंगे और यहाँ पर आप देख सकते हैं जो भी आपने पेजेस बनाए हैं वो यहाँ पर आ गए हैं। आपको जस्ट व्यू पर क्लिक करना है और आप देख सकते हैं आपको ऊपर लिंक मिल जाएगा। आपको लिंक कॉपी करके यहाँ पर पेस्ट कर देना है, ऐड लिंक। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर home, about us, contact us सब कुछ आ चुका है। जो भी आपको ऊपर रखना है आप इस तरीके से उसको ऊपर कर सकते हैं। इसमें यहाँ पर आइकन दिए गए हैं ऊपर नीचे करने के लिए, जैसे कि कॉन्टैक्ट अस है, इसको नीचे करेंगे तो यहाँ नीचे जो तीर का निशान है इस पर क्लिक करेंगे। इसके बाद सेव, इसके बाद रिफ्रेश करेंगे तो आप देखेंगे कि मेन मेन्यू में home, about us, contact us तीनों पेजेस आ चुके हैं। इसी तरह से अगर हमें मेन्यू में कोई आर्टिकल भी ऐड करना है तो हम जाएंगे इसी में और यहाँ लेआउट पर क्लिक करेंगे, इसमें मेन मेन्यू एडिट करेंगे। अब यहाँ पर मैं नाम डाल देता हूँ मेन्यू का, जो भी रखना है मैं डाल देता हूँ 21 वेबसाइट्स। ओके, यहाँ पर मैं लिंक डाल देता हूँ। तो लिंक हम यहाँ पर इस पोस्ट को ओपन करेंगे, इसका लिंक कॉपी करके यहाँ पर हम पेस्ट कर देंगे। इसके बाद ऐड लिंक, तो आप देखेंगे 21 वेबसाइट नाम का मेन्यू बन चुका है। तीर के निशान पर क्लिक करते हुए इसको हम नीचे ले आएंगे। इसके बाद आप blog में देख सकते हैं home, about us, contact us और 21 वेबसाइट्स। इस पर मैं क्लिक करूंगा तो डायरेक्ट उसी आर्टिकल पर पहुंच जाएंगे जो मैंने लिंक दिया है। ओके, तो यहाँ तक ये सब कुछ सेटअप हो चुका है। इसके बाद नीचे आएंगे, यहाँ पर राइट साइड में काफी सारे विजेट्स हैं, तो इसमें क्या चाहिए क्या नहीं चाहिए वो सब हम यहीं से डिसाइड करेंगे। आप देख सकते हैं ये मेन पोस्ट की जगह है, मेन पोस्ट को भी आप एडिट कर सकते हैं और इसमें आप शो कर सकते हैं कि आपको एक पेज पर कितनी पोस्ट शो करनी है। जैसे कि ये होम पेज है तो होम पेज पर यहाँ आपको कितनी पोस्ट शो करनी है नीचे तक, वो आप यहीं से डिसाइड करेंगे। जैसे कि इसमें 13 है, आप चाहें तो 10, 15 जो चाहें आप डाल सकते हैं।
नीचे यहाँ पर अगर आपको नेम शो करना है कि किसके द्वारा ये पोस्ट किया गया है, आप इसको टिक रखेंगे। नीचे कमेंट्स और सभी ऑप्शंस दिए गए हैं जो कि किसी भी पोस्ट के नीचे शो होते हैं, तो इनको आप चाहें तो चेंज कर सकते हैं, वरना सेव। इसके बाद आप देख सकते हैं right side bar, right side bar जो कि आप यहाँ देख सकते हैं, इसको एडिट करने के लिए आप आएंगे। इसमें पहला है सर्च this blog. अगर आपको अपने blog में एक सर्च बटन रखना है जिससे कोई भी आपके blog में कोई भी पोस्ट सर्च कर पाए तो आप रख सकते हैं, नहीं रखना है तो आप जाएंगे लेआउट में, इसमें आप सर्च this blog पर क्लिक करेंगे। अगर आपको नहीं रखना है तो आप यहाँ अनचेक करेंगे। इसी तरह से आप इसका टाइटल भी चेंज कर सकते हैं। इसके बाद सेव। इसके बाद है blog आर्काइव्स। तो blog आर्काइव्स आप यहाँ देख सकते हैं, ये हमें नहीं चाहिए तो इसको हम यहाँ पर एडिट करेंगे और अनचेक करके सेव कर देंगे। अभी यहाँ पर रिफ्रेश करेंगे तो आप देखेंगे कि blog आर्काइव्स यहाँ से हाइड हो चुका है, जिसमें शो होता है कि किस महीने में हमने कितनी पोस्ट पब्लिश की है। इसके बाद है एट्रीब्यूशन यानी कॉपीराइट। जैसे कि आप देख सकते हैं हमारे blog में यहाँ पर एक blog आइकन शो हो रहा है और साथ ही यहाँ पर कॉपीराइट दिया गया है पावर्ड बाय blogger. तो अगर आपको ये नहीं चाहिए तो आप यहाँ एट्रीब्यूशन को एडिट करेंगे। इसके बाद यहाँ पर आप चाहें तो कॉपीराइट में कुछ भी डाल सकते हैं, जैसे कि मैं डाल देता हूँ ISHAN guru. इसके बाद सेव करेंगे और रिफ्रेश करेंगे तो आप देख सकते हैं यहाँ पर ISHAN guru आ गया है कॉपीराइट में। लेकिन अगर आपको ये नहीं चाहिए तो आप एडिट करेंगे और रिमूव पर क्लिक करेंगे। ओके, ये रिमूव हो चुका है। इसके बाद रिफ्रेश करेंगे तो आप देखेंगे कि यहाँ से ये हाइड हो चुका है। इसके बाद यहाँ पर और भी कई सारे ऑप्शंस हैं, जैसे कि रिपोर्ट एब्यूज है, इसको आपको हाइड या अनहाइड करना है। Pages, about me, featured post है, फीचर्ड पोस्ट को आप एडिट कर सकते हैं कि आपको फीचर्ड पोस्ट में क्या रखना है, वो सब आप यहाँ से चूज कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पर देखिए सोशल प्लगइन है, इसमें यहाँ पर काफी सारे आइकन्स है, Facebook, Twitter, Instagram, YouTube, RSS। तो आप इनको चेंज कर सकते हैं। यहाँ सोशल विजेट में जाकर एडिट करेंगे। सबसे पहले तो आप यहाँ पर इसका टाइटल दे सकते हैं, तो जिसमें मैं डाल देता हूँ फॉलोअर्स या फॉलो मी डाल सकते हैं, मुझे फॉलो करें। इसके बाद यहाँ पर काफ़ी सारे लिंक्स दिए गए हैं जो आपको नहीं चाहिए, डिलीट करते जाएंगे। वीके मुझे नहीं चाहिए, पिंटरेस्ट नहीं चाहिए, RSS नहीं चाहिए, तो मुझे चाहिए फेसबुक, ट्विटर, इंस्टाग्राम और यूट्यूब। तो जस्ट आपको एडिट पर क्लिक करके यहाँ पर इनके URL change कर देने हैं। इसके बाद सेव। इसके बाद यहाँ आएंगे, रिफ्रेश करेंगे तो आप देख सकते हैं कि यहाँ से सभी आइकन्स गायब हो चुके हैं क्योंकि मैंने डिलीट कर दिया है। और यहाँ पर सिर्फ 4 आइकन्स हैं, इन पर कोई भी क्लिक करके डायरेक्ट हमारे प्रोफाइल पर पहुंच सकता है। जैसे YouTube पर क्लिक करके कोई भी ईशान मॉनिटर चैनल पर पहुंच जाएगा। इसके बाद है एड स्पेस। जब आप गूगल एडसेंस से अप्रूवल ले लेंगे तो आप यहां पर एड शो कर सकते हैं। ये आपको नीचे यहां पर मिल जाएगा एड स्पेस। अभी हमें हाइड रखनी है फिलहाल, तो यहाँ पर इसको हम अनचेक करेंगे। जैसे ही आपको गूगल एडसेंस का अप्रूवल मिल जाएगा तो आप इसको शो करेंगे और यहाँ पर आपको कोड डालना होगा गूगल एडसेंस की तरफ से मिला हुआ। इसके बाद आप सेव कर देंगे तो आपका ऐड यहाँ पर शो होगा। इसके बाद है सब्सक्राइब अस, ये भी आपको यहीं पर मिल जाएगा। नीचे आप देख सकते हैं सब्सक्राइब अस। अगर आपको ये नहीं चाहिए तो आप अनचेक करेंगे।
इसके बाद सेव। इसके बाद है फॉलो बाय ईमेल, इसको भी आप हाइड अनहाइड कर सकते हैं। इसके बाद है लेबल्स, इनको भी आप हाइड अनहाइड कर सकते हैं। तो सब कुछ आपके हाथ में है, जैसे आप चाहें वैसे अपनी वेबसाइट को रख सकते हैं। यहाँ पर लेबल शो होंगे कि किस लेबल के अंडर आपने कितनी पोस्ट पब्लिश की है। जैसे कि टेक्नोलॉजी में हमने एक पब्लिश की है तो यहाँ पर शो हो रहा है। तो यहाँ तक हमने अपने पूरे होम पेज को डिजाइन कर दिया है। अब आएंगे फूटर में। फूटर में आप देख सकते हैं लोगो है, आइकन्स हैं और यहाँ पर कुछ विजेट्स भी हैं। तो इनके लिए हम लेआउट में आएंगे और यहाँ पर आप देख सकते हैं इसमें अबाउट अस और सोशल फूटर है। तो अगर आपको फूटर में भी सोशल आइकन्स लगाने हैं तो आप यहाँ से इसको चेक रखेंगे। जो आपको नहीं चाहिए उनको आप यहाँ से डिलीट कर देंगे, जैसे कि हमें नहीं चाहिए पिंटरेस्ट, लिंक्डइन। इसके बाद सेव, और यहीं से आप इनका लिंक भी चेंज कर सकते हैं एडिट पर क्लिक करके। साथ ही यहाँ पर रिफ्रेश करेंगे तो आप देख सकते हैं वही आइकन्स है जो आपको चाहिए। साथ ही यहाँ पर ये अबाउट अस है, इसको आप यहाँ से एडिट करेंगे तो इसमें आपको लोगो चेंज करना है तो आप यहाँ रिमूव लोगो पर क्लिक करेंगे, अपने कंप्यूटर से आप लोगो ले लेंगे। आप देख सकते हैं आपका लोगो आ चुका है। अब यहाँ पर जो भी आपको टेक्स्ट रखना है ये टेक्स्ट भी आप यहीं से एडिट कर सकते हैं। एडिट करेंगे और यहाँ पर आप जो भी टेक्स्ट डालेंगे वही आ जाएगा। और यहाँ रिफ्रेश करेंगे तो आप देख सकते हैं I am Ishan लिखा हुआ आ रहा है। तो आप अपने बारे में यहाँ पर थोड़ा लिख सकते हैं। हमारा blog यहाँ पर पूरी तरह से सेटअप हो चुका है। अब बस एक काम है, वो है आपको यूनिक आर्टिकल्स अपने इस blog पर डालते रहना। जैसे ही आपके blog पर 20-25 यूनिक आर्टिकल्स हो जाएंगे तो आप यहीं अर्निंग्स पर क्लिक करेंगे और यहाँ से आप गूगल एडसेंस अकाउंट क्रिएट करेंगे। उसके बाद आप अपने blog को गूगल एडसेंस के लिए सबमिट करेंगे। जैसे आपको अप्रूवल मिल जाएगा तो आप एड्स अपने blog पर लगा सकते हैं अलग अलग जगहों पर। जब भी यूज़र आपके blog पर आएगा उस ऐड पर क्लिक करेगा तो उससे आपकी अर्निंग्स होगी। तो यहाँ पर मैं आपको दिखा देता हूँ, आपको बस पोस्ट लिखनी है, पोस्ट पर क्लिक करेंगे। इसके बाद यहाँ न्यू पोस्ट पर क्लिक करेंगे। पोस्ट लिखना बहुत ही सिंपल है, जस्ट आपको यहाँ पर टाइटल डालना है जिस बारे में भी आपको पोस्ट लिखनी है। ऊपर आप सबसे पहले टाइटल डालेंगे जो भी आपको शो करना है। टाइटल आप यहाँ देख सकते हैं, ये होता है टाइटल। और टाइटल के बाद यहाँ पर जो भी आपको कंटेंट शो करना है आपका आर्टिकल, वो आप यहाँ पर लिखेंगे। इसमें आपको सभी ऑप्शंस दिए गए हैं, टेक्स्ट छोटा बड़ा करने के, बोल्ड, इटैलिक, अंडरलाइन और इमेज भी आप डाल सकते हैं। जैसे कि इमेज डालनी है तो यहाँ इमेज पर क्लिक करेंगे, अपलोड फ्रॉम कंप्यूटर। इसके बाद इमेज सेलेक्ट करेंगे जहां पर भी रखी हुई है। इसके बाद यहां पर आप इमेज सेलेक्ट करेंगे और सिलेक्ट, इमेज आ चुकी है। इसके बाद आप यहीं से इमेज का साइज भी छोटा बड़ा कर सकते हैं। इसमें आप लार्ज या ओरिजिनल साइज भी रख सकते हैं। इसके बाद यहाँ पर राइट साइड में कुछ ऑप्शंस हैं, लेबल आप ऐड कर सकते हैं। लेबल में यहाँ पर मैं डाल देता हूँ लीगल इसके बाद कॉमा, इसके बाद लॉ, तो जिस बारे में भी आपका आर्टिकल है वो आप यहाँ कॉमा लगाकर ऐड करेंगे। इसके बाद पब्लिश, इसमें आप ऑटोमेटिक चूज करेंगे। इसके बाद परमालिंक, परमालिंक में आप ऑटोमेटिक भी रख सकते हैं, इसमें आपका ऑटोमेटिक परमालिंक बन जाएगा, या अगर आप चाहें तो कस्टम भी रख सकते हैं। इसके बाद लोकेशन ऑप्शन, इसमें हम कमेंट्स अलाउ रखेंगे। इसके बाद पब्लिश, कंफर्म, तो आपकी पोस्ट पब्लिश हो जाएगी। इसके बाद आप आएंगे अपनी वेबसाइट पर तो आप देखेंगे कि आपका आर्टिकल पब्लिश हो चुका है, जो कि यहाँ पर भी फीचर्ड में शो हो रहा है और साथ ही नीचे यहाँ पर भी शो हो रहा है। तो जितने भी आप आर्टिकल्स पब्लिश करेंगे यहाँ पर भी शो होंगे और नीचे तक शो होते जाएंगे और साथ ही यहाँ कैटेगरी में भी शो होंगे। आर्टिकल पर क्लिक करेगा तो उसके सामने पूरा आर्टिकल ओपन हो जाएगा और यहाँ वो उस पर कमेंट्स भी कर सकता है और यहाँ से शेयर भी कर सकता है। जैसे कि फेसबुक पर शेयर करना है, फेसबुक बटन पर क्लिक करेगा, यहाँ पर कोई भी टाइटल डालकर पोस्ट टू फेसबुक पर क्लिक करेगा तो ये आर्टिकल पब्लिश हो जाएगा फेसबुक पर। सो इस तरीके से एक भी पैसा खर्च किए बिना बिल्कुल फ्री में आप कुछ ही मिनट्स में अपना ब्लॉग स्टार्ट कर सकते हैं। इसके अलावा जो छोटी मोटी चीज़ें हैं जैसे कि कस्टम डोमेन कैसे यूज़ करना है, नीचे यहाँ पर जो ये कॉपीराइट लिखा हुआ होता है इसको आप कैसे चेंज करेंगे, एडसेंस के लिए कैसे अप्लाई करेंगे, एड्स कैसे लगाएंगे, ये छोटे छोटे टॉपिक्स पर अलग अलग वीडियोस आते रहेंगे। लेकिन मेन टॉपिक यही था कि ब्लॉग स्टार्ट कैसे किया जाता है, जो कि इस वीडियो में मैंने आपको काफ़ी डिटेल्स में समझा दिया है। इसके अलावा अगर आपकी कोई चीज़ समझ में नहीं आती है तो आप नीचे कमेंट्स में डिमांड कर सकते हैं कि मैं उस पर वीडियो बनाऊं। तो जितने ज़्यादा कमेंट्स आएंगे किसी एक चीज़ के बारे में उस पर मैं वीडियोस बनाता रहूँगा।